हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। देखो आज इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं जो नया सीरीज स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, Asia T ten challenge series का जो ये मुकाबला होगा। आज पहला मुकाबला खेला जाएगा दोस्तों सुबह MYH vs IDK के बीच में। ये सुबह सात बजे ये मैच आपको देखने को मिलने वाला है दोस्तों। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा, जितने भी प्लेयर्स है सारे प्लेयर्स का टी टेन के साथ साथ दोस्तों मैं टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स भी मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो ये वीडियो ओवरऑल आपको ना बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है दोस्तों, क्योंकि मैं पूरे डीपली एनालिसिस करके आपको दोस्तों सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो एक बार इस वीडियो पे अंत तक बने रहना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ जो बेल आइकन दिया हुआ है फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार वीडियो को लाइक करके हमें आप सपोर्ट कर सकते हैं। और सबसे जरूरी दोस्तों फाइनल टीम के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। दोस्तों कैसे ज्वाइन कर पाएंगे आप, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे भाइयों, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस प्रकार से हो जाएगा। जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं ना, ये मेन चैनल का लिंक है भाई। आफ्टर टॉस अगर कोई भी चेंजेस होगा तो फाइनल टीम फिर आपको इसी ग्रुप में मिलने वाला है, ठीक है। तो एक बार ज्वाइन करके रख लेना भाइयों। बाकी नीचे जो आप देख रहे हैं ये Backup Channel का लिंक है। तो चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो ये जो मैच रहने वाला है दोस्तों UKM YSD cricket Oval ground पे ये मुकाबला होगा। यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं। देखो बैलेंस सरफेस है दोस्तों, ये जो ग्राउंड रहने वाला है लगभग लगभग सौ रन के अराउंड आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा। फिर भी अगर आप देखेंगे तो बल्लेबाजों को सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों साठ गेंदों का ये गेम है दोस्तों, दस ओवर का ये गेम है, टी टेन रहने वाला है, लेकिन सौ रन के अराउंड स्कोर देखने को मिलेगा, ये चीज आपको ध्यान रखना है। बाकी देखो MYH का रिकॉर्ड सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो विकेट कीपर में तीन खिलाड़ी आपको नजर आने वाला है। सबसे पहले अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे अमर का रिकॉर्ड जो कि राइट हैंड बल्लेबाज है दोस्तों, टी टेन में दोस्तों इक्कीस मैचेस इन्होंने खेला हुआ है, जहाँ पे वन फिफ्टी थ्री रन बनाए हैं। लेकिन रोशमान का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो इन्होंने अपने करियर के अंदर दोस्तों टी टेन में चार मैचेस खेला और पैंतीस रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पांच मैच के अंदर फोर्टी एट रन स्कोर करा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों हैरिल एनोर का रिकॉर्ड जो कि तीन मैच के अंदर सत्तावन रन बनाया, लेकिन टी ट्वेंटी में देखोगे पंद्रह मैच के अंदर दो सौ पचहत्तर रन बनाया हुआ है। वैसे अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे ये खिलाड़ी के खेलने के बहुत ज़्यादा चांस है। ये स्क्वाड में फिलहाल अगर ये खेलेंगे तो इनको ट्राई करेंगे, लेकिन यहाँ पे अमर बेस्ट रहेगा दोस्तों, क्योंकि विकेट कीपिंग भी करेंगे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना है, इनको अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना है। टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, आपको ये फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड पे खेलते हुए भी दिख जाएंगे। बैटिंग में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे एनुल आप इस जो कि अट्ठारह मैच के अंदर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में देखोगे नाइन्टी थ्री रन इन्होंने बनाया हुआ है। हालांकि टी टेन में रिकॉर्ड नहीं दोस्तों, लेकिन मोहम्मद बकरी अमीन इनको ड्रॉप करना है फिलहाल, इनका रिकॉर्ड अभी तक अपडेट नहीं है, ठीक है। नरवीरा का रिकॉर्ड तीन मैच के अंदर बीस रन प्लस पांच विकेट है इन्होंने। अगर आप जेड एन ताहा का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे दो हज़ार बाईस के अंदर दो ही मैचेस है भाई, बाकी टी टेन टी ट्वेंटी का कुछ खास रिकॉर्ड इनके नाम है नहीं। मोहम्मद अनर को भी ड्रॉप करना है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे तो साहिल फतरी जो कि पांच मैच के अंदर एक सौ बारह रन बना के पांच विकेट निकाला, लेकिन मोहम्मद का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों, मोहम्मद सियादत रामिल का रिकॉर्ड जो कि ग्यारह मैच के अंदर एक सौ पच्चीस रन बना के तीन विकेट निकाले, लेकिन टी ट्वेंटी में देखोगे बानवे मैच के अंदर चौदह सौ चौवन रन बना के दोस्तों पैंतालीस विकेट निकाले। ये फिर काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। लेकिन मोहम्मद खैरुल इमरान का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों ग्यारह मैच के अंदर एक सौ तिरेपन प्लस एक विकेट निकाला हुआ है। मोहम्मद रजमान जबरी का रिकॉर्ड आठ मैच के अंदर अठासी रन बना के पांच विकेट। अब्दुल फतेह का रिकॉर्ड आठ मैच के अंदर तिरानवे बना के नौ विकेट निकाल, लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज है। बाकी मोहम्मद इकमाल अजान का रिकॉर्ड देखते हैं तो तीन मैच के अंदर दोस्तों इन्होंने छह रन बना के पांच विकेट निकाला है। अब देखो बॉलिंग में देखोगे मोहम्मद शकरी अब्दुल रहीम का रिकॉर्ड तीन मैच के अंदर चौबीस रन स्कोर कराया। टी ट्वेंटी में देखोगे उन्नीस मैच के अंदर तिरासी बना के तेईस विकेट निकाला हुआ है। गेंदबाजी के मामले में देखोगे दोस्तों तो दो ओवर करेंगे फिक्स है, और खास करके दोस्तों टी ट्वेंटी में तो बॉलिंग इन्होंने करा है, टी टेन ज़्यादा खेले नहीं है तो टी ट्वेंटी में करा है, अच्छा विकेट्स भी निकाले हैं, तो जाहिर सी बात है टी टेन में भी इनको बॉलिंग मिलेगा। मोहम्मद रफीक इरफान का रिकॉर्ड बाईस मैच के अंदर दोस्तों उनतीस रन बना के बाईस विकेट निकाला हुआ है। बाकी सदरुल यहाँ पे इजाद एड्रुस का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों बीस मैच के अंदर तेईस रन बना के छत्तीस विकेट है। अब्दुल राशिद बिन अहद का रिकॉर्ड उनसठ मैच के अंदर चार सौ पचपन रन बना के पचपन विकेट है। टी टेन में सात मैच के अंदर बारह रन बना के छह विकेट निकाला हुआ है। बाकी एसबेटन हैरिस जो कि सैंतीस मैच के अंदर देखोगे दोस्तों एक सौ छियालीस रन बना के तैंतीस विकेट निकाला है। देखो फास्टर गेंदबाज है, और मैं आपको एक चीज और बता दूं कि इस ग्राउंड पे जो है ना दोस्तों यहाँ पे फास्टर को सपोर्ट मिलने के ज्यादा चांस है, ये चीज ध्यान रखना, ज्यादा ज्यादा विकेट आपको फास्टर ही निकालते हुए दिखेंगे। तो ये MYH का दोस्तों रिकॉर्ड, जितने भी खिलाड़ी का T ten T twenty record था, सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी IDK का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों यहाँ पे सैयद रहमतुल्लाह जो कि सात मैच के अंदर बयालीस रन बना के दो विकेट निकाला, लेकिन बैटिंग में आरिफ जमालुद्दीन का रिकॉर्ड दस मैच के अंदर इकसठ रन बना के चार विकेट निकाला। चंदन कुमार तेरह मैच के अंदर दो सौ दस रन बना के छह विकेट है, लेकिन टी ट्वेंटी में देखोगे चौबीस मैच के अंदर तीन सौ पैंसठ रन बना के दोस्तों ग्यारह विकेट निकाला हुआ है। ये जो प्लेयर है दोस्तों बल्लेबाजी तो ये करेंगे ही, साथ ही साथ दोस्तों आपको गेंदबाजी सभी पॉइंट्स देंगे। ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। बाकी अंकित का रिकॉर्ड तीन मैच के अंदर नौ रन बनाया हुआ है दोस्तों। टी टेन में देखोगे चार मैच के अंदर बाईस रन बनाया हुआ है। प्रशांत पवार जो कि छह मैच के अंदर उनतीस रन बना के पांच विकेट निकाला है। टी ट्वेंटी में तेरह मैच के अंदर एक सौ पैंतीस रन बना के चौदह विकेट निकाले हैं। खासकर गेंदबाजी में देखोगे तो बहुत बढ़िया गेंदबाज है। अब देखो ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे राजकुमार का रिकॉर्ड देखोगे, राजकुमार राजेंद्रन जो कि अठारह मैच के अंदर एक सौ अठहत्तर रन स्कोर करा, लेकिन टी ट्वेंटी में चौवालीस मैच के अंदर तीन सौ चार रन बना के सत्ताईस विकेट इनके नाम है। खास करके बॉलिंग देखोगे दोस्तों तो इनका फिक्स है, बल्लेबाजी भी बहुत बढ़िया करा हुआ है। आप इनको चाहे तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी ले सकते हैं IDK के टीम की तरफ से।
शाहिर खान ने पहल का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों, इनको ड्रॉप करना फिलहाल अभी तक अपडेट नहीं। कार्तिक चार मैच के अंदर इकचालीस रन बना के पांच विकेट है, टी ट्वेंटी में दो मैच के अंदर एक रन बनाया हुआ है। इनको फिलहाल इन दोनों को ड्रॉप करना है दोस्तों IDK के टीम की तरफ से, दोनों का रिकॉर्ड अभी तक अपडेट नहीं। लेकिन बॉलिंग में देखोगे सुबानी शेख जो कि सात मैच के अंदर तीन रन बना के पांच विकेट निकाला, टी ट्वेंटी में चालीस मैचेस खेला हुआ है दोस्तों, तीन सौ साठ रन बना के तिरपन विकेट निकाले हैं दोस्तों। इनका भी दो और फिक्स है, खास करके टी ट्वेंटी में तो बहुत बढ़िया बॉलिंग करा है, तो इनको लेना ही है। बाकी यहाँ पे रजत कुमार बरी का रिकॉर्ड चार मैच के अंदर दो रन बना के तीन विकेट है, टी ट्वेंटी में अठारह मैच के अंदर चौहत्तर रन बना के अठारह विकेट है। अगर आप देखोगे विघ्नेश का रिकॉर्ड सात मैच के अंदर सात विकेट, आप कृष्णा का रिकॉर्ड बारह मैच के अंदर तेईस रन बनाए दोस्तों, लेकिन टी ट्वेंटी में देखोगे ग्यारह मैच के अंदर नौ रन बना के दो विकेट। बाकी इनको अवॉइड करना है, इनका रिकॉर्ड उतना बढ़िया है नहीं। बाकी MYH और IDK का सारे रिकॉर्ड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं भाई, ठीक है। जितने भी खिलाड़ी है टी टेन टी ट्वेंटी दोनों फॉर्मेट का रिकॉर्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखो यहाँ से अगर आप चाहें तो आप टीम आसानी से बना सकते हैं, सारे डिटेल्स आपके सामने है। फिलहाल देखो ये नया मैच है ना, मतलब देखो पहला मुकाबला होगा इस सीरीज का, बहुत सारे चीजें आपको देखने को मिलेगा लाइनअप के बाद, तो वो सारे चीजें आपको अपडेट मिल जाएगा, जैसे कि कौन से खिलाड़ी नए ऐड होंगे उनका भी रिकॉर्ड्स के साथ साथ टीम आपको अपडेट कर दिया जाएगा। फिलहाल दोस्तों देखो जो रिकॉर्ड्स बेहतर है उसके बेसिस से मैंने टीम क्रिएट करा है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो विकेट कीपर में अगर आप देखेंगे तो दोस्तों देखो यहाँ पे ना मतलब IDK के टीम की तरफ से ये भी सेफ है, अगर आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे फिर मैं अमर को ट्राई करूंगा जो कि 21 मैच के अंदर देखोगे 153 रन बनाया हुआ है। बैटिंग बॉलिंग तो, बैटिंग तो खास कर करेंगे, विकेट कीपरिंग से भी आपको पॉइंट्स देंगे, बॉलिंग नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप इनको भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं, दो विकेट कीपर के साथ भी इस मैच के अंदर बेस्ट कॉम्बिनेशन आप तैयार कर सकते हैं। फिलहाल मैं इनको ट्राई करता हूं बैटिंग में। बैटिंग में चार बैट्समैन है, जिसमें से IDK के टीम की तरफ से भाइयों मैंने दो प्लेयर को लिया हुआ है। देखो पी पवार को ना काफी मतलब काफी कम लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना पी पवार बहुत बेहतर प्लेयर है दोस्तों। छह मैच के अंदर उनतीस रन बनाया हुआ, पांच विकेट निकाले हैं टी टेन में। टी ट्वेंटी में तेरह मैच के अंदर one thirty five run plus चौदह विकेट इनके नाम है, याद रखना ये चीज। बाकी इन दोनों को तो ट्राई करना है। देखो IDK की टीम की तरफ से तीन प्लेयर है, सी कुमार को भी मैंने लिया हुआ है, ये भी आपके लिए सेफ रहेगा दोस्तों। चंदन कुमार तेरह मैच के अंदर दो सौ बीस रन प्लस छह विकेट इनके नाम है। तो चार बैट्समैन को ट्राई करते हैं, लेकिन ऑलराउंडर में देखोगे तीन ऑलराउंडर, जिसमें से दोस्तों ये तीनों के तीनों खिलाड़ी बहुत शानदार है। बल्लेबाजी गेंदबाजी टी ट्वेंटी दोनों फॉर्मेट में रिकॉर्ड बहुत शानदार है इनके नाम। बॉलिंग में तीन बॉलर है जिस, जिसमें MYH के टीम की तरफ से तीन गेंदबाज अपने स्पेल के दो दो और फिक्स है भाइयों। बाकी टीम प्रीव्यू आप देख सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए फिलहाल इन दोनों को मैं ट्राई करता हूं, जो कि बैटिंग तो करेंगे ही और साथ ही साथ दोस्तों आपको गेंदबाजी से भी पॉइंट्स देंगे, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग से भी, ठीक है। देखो रिकॉर्ड्स था, इसी वजह से मैंने यहाँ पे इन दोनों को लिया हुआ है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। तो अभी इस टीम को फिलहाल आप सेव कर लो, ये बिफोर लाइनअप फाइनल नहीं है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम अपडेट कर दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो सिंपली आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना है भाइयों। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। बाकी वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना भाइयों, चैनल पे बने रहना, अगला वीडियो जल्दी अपलोड होगा। धन्यवाद।